नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है why carbon brush used in motor. दोस्तों, जितने भी motor होते हैं जिसमें carbon brush का यूज होता है तो वहाँ पर हम carbon brush का ही यूज़ करते हैं, copper का या फिर मेटल का, ब्रास का यूज नहीं करते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में यही समझेंगे कि carbon brush का ही क्यों यूज़ करते हैं, वहाँ पर हम copper का यूज़ क्यों नहीं करते। Carbon जो होता है वो जल्दी घिस जाता है, उसको हमको चेंज करना पड़ता है, लेकिन copper हार्ड होता है, इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो कुछ समय तक उसके चलता रहेगा, उसकी लाइफ बहुत अच्छी होती है। दोस्तों आज के इस वीडियो में ही समझेंगे डिटेल में। तो दोस्तों होता क्या है कि जो Carbon होता है, Carbon का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 3550 होता है, ठीक है। और जो हमारा copper होता है इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 1080 पे ये मेल्ट हो जाता है, यानी कि पूरा पिघल जाता है। Carbon का 3550, copper का 1080। अब बात यह आती है कि हम carbon brush का यूज़ क्यों करते हैं, ठीक है। दोस्तों किसी भी motor में उसके दो भाग होते हैं, एक रोटर होता है, एक स्टेटर होता है। रोटर को सप्लाई देने के लिए तो हम कैसे देंगे, अगर स्टेटर को हमको सप्लाई देनी है तो स्टेटर में क्या है, हम यहाँ पर नॉर्मली आर वाई बी या फिर सिंगल फेस हम दे देंगे। लेकिन अगर आप रोटर की बात आती है, अगर कोई कोई motor होते हैं जिसमें रोटर में भी सप्लाई देनी पड़ती है, अब हम रोटर में सप्लाई कैसे देंगे? अगर हम यहीं के यहीं पे अगर हम रोटर में सप्लाई दे देंगे, जैसे ही ये रोटर घूमेगा, क्योंकि स्टेटर तो हमारा स्थिर होता है, रोटर हमारा मूवमेंट वाला भाग होता है, जैसे ही रोटर हमारा घूमेगा तो हमारे तार टूट जाएंगे। तो इसीलिए यहाँ पर carbon brush का यूज किया जाता है, carbon brush का यूज़ करते हैं। अब बात यह आती है कि carbon brush का ही क्यों यूज़ करते हैं, हम यहाँ पर copper का यूज़ कर लें, carbon brush का यूज ना करें, क्योंकि carbon brush ख़राब हो जाता है, इसको समय समय पर चेंज करना पड़ता है। दोस्तों इसके दो रीजन हैं, मैं आपको दो रीजन बताऊंगा, अगर आप ये इंटरव्यू में बताते हैं तो आप पास हो जाएंगे। पहला तो दोस्तों होता है कि Carbon की एक खासियत होती है, एक प्रॉपर्टी होती है कि Carbon में जैसे जैसे हीट बढ़ेगा तो इसका रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, इसका रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, जिससे करंट का फ्लो बढ़ जाएगा, ठीक है। Carbon की खासियत होती है कि अगर इसका ये ज़्यादा ही, क्योंकि इसमें रोटर जो carbon brush होता है तो ये रोटर पे लगा होता है, और जो रोटर में एक स्लिप बना होता है, एक ऐसे रोटर हो गया, इसमें एक ऐसे बना होगा और ये स्लिप बना होगा, इसमें एक ऐसे ऐसे बना होगा, इस पर carbon brush की तीन कॉइलें रखी होंगी और ये कंटिन्यू फ्रिक्शन इसमें करता रहता है, ये हमेशा टच करके रगड़ के चलता है, तो इसमें फ्रिक्शन होता है तो चिंगारी इसमें उत्पन्न होती है, चिंगारी उत्पन्न होने से ये गर्म हो जाते हैं carbon brush. Carbon brush गर्म हो जाने से क्या होता है, इसका रेजिस्टेंस कम हो जाता है और इसमें रेजिस्टेंस कम हो जाने से करंट का फ्लो बढ़ जाएगा। लेकिन copper में क्या होता है, copper में ऐसा दोस्तों नहीं होता है। Copper जितना ज़्यादा गर्म होगा, हीट जितना ज़्यादा होगा, उसका रेजिस्टेंस उतना ही बढ़ता चला जाएगा और करंट का फ्लो हमारा कम हो जाएगा।
तो यहाँ पर हम copper का यूज नहीं करेंगे क्योंकि इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा तो करंट का फ्लो कम हो जाएगा। हमको यहाँ पर करंट को ज़्यादा फ्लो कराना है क्योंकि रोटर में जितना ही ज़्यादा करंट फ्लो होगा उतना ही ज़्यादा इस motor का एफिशिएंसी बढ़ जाएगी और उतना ही अच्छा काम करेगा। तो copper का इसलिए यूज नहीं करेंगे। तो दूसरा कारण जो होता है copper ना यूज़ करने का, Carbon use करने का। Carbon सॉफ्ट होता है, copper हार्ड होता है। अब अगर हम यहाँ पर copper का लगा देंगे तो यह स्लिप समय कुछ समय बाद ये घिस जाएगा, कार copper भी घिसेगा, लेकिन जो हमारा ये स्लिप होगा ये भी पूरा घिस जाएगा, पूरा ख़त्म हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर हमको रोटर चेंज करना पड़ेगा। तो रोटर ना चेंज करना पड़े, Carbon जो होता है वो थोड़ा सॉफ्ट होता है लेकिन इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है पैंतीस सौ पचास। तो ये गर्म होने पर भी ये ख़राब नहीं होते हैं, पिघलते नहीं हैं और यह carbon brush घिस जाते हैं, जिससे हमारे रोटर पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है, रोटर हमारा चलता रहता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और इसका रेजिस्टेंस जो है वो copper का बढ़ जाता है, Carbon का कम हो जाता है गर्म होने पे। ये इसका उल्टा काम करता है। इसका रीजन होता है carbon brush लगा होता है, ये रोटर के कम्यूटेटर पर फिक्स होता है, इसे फ्रिक्शन होता रहता है कंटिन्यू, जिससे यह घिस जाते हैं, लेकिन कम्यूटेटर पर जो स्लिप बना होगा उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है दोस्तों, जितने भी motor होते हैं उनमें carbon brush का ही यूज़ करेंगे, ना कि copper का। दोस्तों अगर आप इसका आंसर देना चाहें इंटरव्यू में तो आप अगर एक सिंपल सा ये जवाब दे देंगे कि copper गर्म होने पर इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है और करंट का फ्लो कम होगा, और हमको करंट का ही फ्लो इसमें ज़्यादा करवाना है ताकि हमारे motor की एफिशिएंसी बढ़ जाए, हम इसका पूरा वर्क ले पाएँ, मतलब 80 से 90 परसेंट का हम इसका यूज़ कर पाएँ। और Carbon में क्या होता है, Carbon में हीट बढ़ने पर इसका रेजिस्टेंस कम हो जाता है, रेजिस्टेंस कम हो जाने से करंट का फ्लो बढ़ जाएगा। तो अगर आप ये जवाब देते हैं इंटरव्यू में तो आप पास हो जाएंगे, मुझे उम्मीद है। अगर आप ये वीडियो पूरा देखकर अगर समझ जाएंगे तो मुझे, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि अगर आप ये बताते हैं तो आप ज़रूर पास हो जाएंगे। बाकी दोस्तों अगर आपको इस वीडियो संबंध कोई भी और डाउट हो तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं, और कोई और क्वेश्चन हो तो आप भी आप मुझे कमेंट करिए। नमस्कार।